हम यहां पर एक ऐसी आइध्यासिक मीटिंग की और बहुत सी चीजें हम चर्चे में लाएं अधिक से अधिक पार्टियों को पुरे देश में एक जुट करने का प्रयास करें देश पर आक्रमन उसके खिलाफ हम सब एक साथ मिलकर खड़े होंगे और यह बहुत महत्वकून कदम उठागे हैं यहां पर राहुल जी और हमारे विहार के चीप मिस्टर नितिश जी तेजेश्वी जी और सारे पार्टी के नेतागर्ण और दोस्तों हम यहां पर एक ऐसी अध्यासिक मीटिंग की और बहुत सी चीजे हम चर्चे में लाएं और एक हम सभी ने मिलके तई किया कि सभी पार्टियों को एक जूट करना और एक होकर आगे जो चुनाओं आएंगे उस चुनाओं में एक जूट दिखाकर लड़ना तो यह हमारा निर्णय हुआ है और हम सभी मिलके उसी रास्ते पर काम करेंगे और नितिश जी रावर्जाप तेजेश्वी जी और ललन सिंग जी सभी हमारे जो नेता गणिया बैटे हैं उसी लाइन पर हम काम करेंगे और हम पूरा इसमें एस साधने की पूरी कोशिश कर सब्सक्राइब करेंगे और जो आपको बताया अभी तो इन्होंने जानकारी देही भी है कि अधिक से अधिक पार्टियों को पूरे देश में एक जुट करने का प्रयास करना और उसके लिए हम लोग अपना कोशिश करेंगे सब लोग एगरी करेंगे वो सब लोग बैठेंगे और एक साथ हम लोग आगे का काम करेंगे मिल करक यह बातते हो गई है और इन चीजों को ले करेंगे भी कई लोगों से बात्सुत हुई हैं लोग फिर यह बातत हो गई है उसी किया धार पर हम लोग कर लेंगे और जितने लोग एक रेंगे तो सब लोगों को फिर हम लोग बैठ करके आपस में आगे का निरने थैख करेंगे अब जिस दिन बैठेंगे ने एक साथ उस दिन जानियेगा बहुत जादे लोगी कर्था होगी जो नितीश जी ने कहा कि ओपोजिशन को एक करने में एक बहुत एतिहासिक कदम लिया गया है आपने सवाल पूछा कितने ओपोजिशन पार्टी कोई खटा करना है देखिए यह एक प्रोसेस है और ओपोजिशन का जो देश के लिए विजन है उसको हम डिवेलप करेंगे और जितनी भी पार्टियां ह हमारे साथ चलेंगी उनको हम सब को एक साथ लेकर जो देश में अइडियो लडाइगी लडाई चल भी कर यह उसको लड़ेंगी जो इंस्टिटूशन पर आक्रमन हो रहा है जो देश पर आक्रमन वहो उसके खिलाफ हम सब एक साथ निलकर खड़े और एक बहुत महत्वकून कदम उठा गया है